हेज फ्रेंट्स अलकुटों मैं कीचन आज मैं आप लोगों किशा शेयर कने जा रहे हूं पोहे की चेवड़ी की रेसिपी जिसे हम नाइनोल का पोहा भी कहते हैं तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं पोहे का चेवड़ा पोहा बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन में पोहे लेकर उसे आंट से दस मिनिट तक बुनना है पोहे को बुनते वक ध्यान रखे कि कैसका फ्लेम मीडियम हो पोहे को तब तक बुनना है जब तक पोहा कड़क ना हो जाए हमारा पुवा जितना अच्छा बुना जाता है उतना हमारा जिवडा टेस्टी लगता है पुवे को इसी तरह से हलके हाथों से हिलाते रहे 10 मिनिट हो चुके है आप देख सकते हैं कि पुवे का गलर हलका से ब्राउन हो चुका है आप इसे हाथ में लेकर भी चेक कर सकते हैं इस तरह से तोड़के देखी अगर यह आसानी से तोड़ जाए मतलब हमारा पुव अच्छी तरह से बुन चुका है अब हम इसे एक बॉल में लिकाल लेगी क्योंकि हमें इसी पैन का यूज़ करना है दुबारा अब उसी पैन में हम दो बड़े चमच ओईल लेंगे यह दिखिए हमारा जो ओईल है गरहू चुका है अब हम इसमें पीनट्स डालेंगे यहां पर मैंने आधा कटोरी पीनट्स का इस्तिमाल किया है पीनट्स को भी हलका ब्राउन कलर का होने तक बुनते रहे है इस तरह से हलके हाथों से इसे हिलाते रहे है यह देखिए यह जो हमारे पीनट्स है वो ब्राउन हो चुके है इसे इतना ही ब्राउन कीजिए ज्यादा ब्राउन मत कर लिजिए अब हम इसमें चना डाल लेंगे जिसे हम डालिया भी कहते है चना डाल को भी हम 2-3 मिनी तक इसे बुनते रहेंगे अब हम इसमें ये काजु डलनेगे काजु को हमें हल्का ब्राउन कलर का होने तक ही बुनना है ध्यान रखे कि काजु जल न जाए कि काजु बहुत जल्दी से जल लगते है ये दिखिए ये परफेक्ट ब्राउन कलर के हो चुक है अब हम इसमें ये किसमिस डाल देंगे अब ये करी पत्ता डाल दे हरी मिर्ष डालेंगे इसमें अब ये तेल डाल कर इन सारी चीजों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे हम इसमें ये सारे पोहे डल देंगे अब इन साब को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे सारे मसाले लाल देंगे इसमें एक चमच लाल मिक्स पाउडर यहां पर हमने ग्रीन चिली का यूज किया है तो लाल मिक्स पाउडर कमी डालेंगे एक तियाई चमच हल्दी पाउडर आद्धा चमच धनियाव जीरे का पाउडर नमक टेस के इसाब से एक चमच शुगर डालेंगे हम एक चोथाई चमच आमचूर पाउडर अब इन सारे मसालों को हम पोहे में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे यह जो सारे मसाल है वो अच्छी तरह से मिक्स हो चुके अब हम पोहे को एक बाल में लिका लेंगे अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगाए तो मेरे वीडियो की नीचे लाइक का बटन जरू किजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुलिए मैं इसी तरह से और एसी पीज आप लोगों के शर्षा